तो आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फैन कोड ECS T10 Barcelona की जो मैच है PMC versus BA के बीच के BAK के बीच की जो मैच है उसकी 3 ड्रीम11 की विनिंग टीम्स हमको देख लेनी है। जैसे कि मैंने पहले मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है और उनकी दूसरी मैच भी कुछ ही घंटों के बाद होने वाली है, तो मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया। आप पहली मैच पर क्लिक कर लीजिए, लेकिन ये वीडियो दोनों मैचेस के लिए रहेगा दोस्तों। पहले मैच के लिए पे क्लिक करने के बाद अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे क्रिएटर टीम का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करनी है। लेकिन मैं ऑलरेडी 3 टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, इसीलिए एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं, ये सब बातें मैं आपको बताऊँगा my team पर जाके। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कीजिए। दोस्तों एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि इन दोनों का पहला ही मैच है, तो थोड़ा सोच समझकर अपनी अर्निंग लगाइएगा। चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं। पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आर जमान, जी हाँ दोस्तों, सबसे बेहतर कीपर है यहाँ पर इन तीनों में, तो इनका परफॉर्मेंस भी अच्छा खासा रहता है हमेशा, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर भी है, तो इनको अपनी टीम में ज़रूर लेना है। इसके बाद चलते हैं बैटिंग पर। एम अमर खान को लेना है, जे मिहा को लेना है, ए माजिद को लेना है और ए जुबैर को भी इस टीम में शामिल करना है। तो इस तरह से 4 जो बेस्ट बैट्समैन है हमें यहाँ पे ले लेना है। एक दो और बैट्समैन है जिनको अगली 2 टीमों में मैं ज़रूर आपको लेके दिखाऊंगा, लेकिन फिलहाल मैं एम अमरघा, जे मिहा, ए माजिब और जुबैर के साथ ही जाऊंगा। ऑलराउंडर की बात करें तो 3 ऑलराउंडर लूँगा, ए अब्दुल्ला को लूँगा, एच सलीम को लूँगा और यहाँ पे ओ अली को अभी फ़िलहाल तो इस टीम में नहीं लूँगा, लेकिन अगली 2 टीमों में मैं ज़रूर ट्राई करूँगा। एम साइद को इस टीम में शामिल करूँगा। यहाँ पे 3 ऑलराउंडर भी बेस्ट रहेंगे दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। गेंदबाजी की अगर बात करें तो ए राजा को ऑफकोर्स लेना है, एम उद्दीन को लेना है और ए शहजाद को भी इस टीम में शामिल करूँगा। तो कुल मिला के और भी काफ़ी ऑप्शंस थे जो छूट गए, जैसे कि आप देख सकते हैं गेंदबाजी में एम अबू भी छूट गए हैं, तो एम हुसैन है, उस ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, तो ज़रूर कुछ ना कुछ हम चेंजेस अगली 2 टीमों में करने वाले हैं। अभी फ़िलहाल हमारी पहली टीम तो बन चुकी है, तो अभी फ़िलहाल हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैंने ऑफकोर्स जनता जनार्दन के साथ ज़रूर जाऊँगा। मैं ए अब्दुल्ला खान को इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि 46% से भी ज़्यादा लोगों ने इनको कैप्टन बनाया दोस्तों। और यहाँ पे वाइस कैप्टन थोड़ा रिस्की बनाऊंगा। आर जमान काफ़ी अच्छे प्लेयर है, लेकिन इनको मैं वाइस कैप्टन बनाऊंगा, लेकिन काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है, तो मैं ज़रूर इन पर भरोसा करूंगा दोस्तों। फिर एक बार टीम प्रीव्यू तो ज़रूर कर लेते हैं। सबसे पहले तो कीपिंग से शुरुआत करते हैं। आर जमान को मैंने ले लिया, एम अमर ग्राहन को ले रहा हूँ, जे मियाँ, एम ए माजिब और ए जुबैर। तो इस तरह से 4 बैट्समैन और एक कीपर के साथ मैं जा रहा हूँ। ऑलराउंडर में इसकी वजह से 3 ही ऑलराउंडर मैं ले पाऊंगा। एच सलीम को लूँगा, एम सैद को लूँगा, ए अब्दुल्ला को लूँगा। अगर गेंदबाजी की बात करें तो ए राजा रहेंगे, एम उद्दीन रहेंगे और ए शहजाद रहेंगे। तो इस तरह से काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बना है दोस्तों। अच्छे बैट्समैन है हमारे पास, अच्छे गेंदबाज है, अच्छे ऑलराउंडर है, अच्छे कीपर है। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी हमारी टीम बन चुकी है। तो इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, इस टीम को आप स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। दोनों लीगों के लिए बेस्ट टीम रहेगी दोस्तों, तो दोनों के लिए यूज़ करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो दोस्तों आप अगर एक ही लीग लगाते हैं तो सिर्फ ग्रैंड लीग लगाएगा और स्मॉल लीग मत लगाएगा। लेकिन अगर आप मल्टीपल्स लीग लगाना चाहते हैं तो एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग ज़रूर लगा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे ए अब्दुल्ला को इस टीम का कैप्टन और आर जमान को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों। अब्दुल्ला काफ़ी अच्छी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, एक ऑलराउंडर है इसीलिए डबल पॉइंट मिल सकते हैं। तो वही आर जमान काफ़ी अच्छे बैट्समैन तो है ही, साथ ही साथ कीपिंग के एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं, स्टंपिंग, रनआउट या फिर कैचिंग के। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इसी वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। दूसरी टीम की अगर बात करें तो आर जमान तो मैं लूँगा ही, इसके साथ साथ मैं के शफ़ी को भी लेना चाहता हूँ। हाँ, मैं लेना चाहता था एम मौसूर को भी लेना चाहता था, लेकिन मैं इनको नहीं ले पाऊँगा। के शफ़ी को ऑफकोर्स एक टीम में मैं ज़रूर लूँगा क्योंकि बंदा अच्छा है, ये भी अच्छा प्लेयर है, खेलता अच्छा है, लेकिन मैं आर जमान से ज़्यादा उनको नहीं ले सकता, तो इसीलिए इनको एक टीम में तो ज़रूर लूँगा। बैटिंग की बात करें तो जेमी यहाँ रहेंगे, एम अमर घा को फिर से ले रहा हूँ। यहाँ पे मैंने एक और रिस्की डिसीजन जो लिया है जो कि काफ़ी बढ़िया रहेगा। एच निसार को मैं इस टीम में लूँगा। काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, तो आप ज़रूर इनको एक हाथ टीम में तो ज़रूर ले ही सकते हैं, तो इसीलिए मैं इनको ज़रूर इस टीम में शामिल करूँगा। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो मैं ए अब्दुल्ला यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ और ओ अली को इस टीम में लूँगा। एम सैद और एम एच सलीम ये तो मेरे पास रहने ही वाले, तो कुल मिला के 3 अच्छे ऑलराउंडर भी मेरे पास आ चुके हैं। गेंदबाजी की बात करें तो एम उद्दीन है, ए अबू है और ए शहजाद है। तो इस तरह से यहाँ पर भी मैंने कुछ चेंज किए हैं और अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर फिर भी आप चेंज करना चाहें तो ए राजा को आप फिर से ले सकते हैं और किसी एक को यहाँ पे आपको ड्रॉप करना होगा, लेकिन ये काफ़ी मुश्किल फैसला होने वाला है। तो कुल मिला के फिर से हमारी टीम बन चुकी है और अच्छी खासी टीम बनी है। ऐसा नहीं कि पिछली टीम ज़्यादा बढ़िया थी और ये अच्छी नहीं है, ये दोनों टीमें अच्छी है दोस्तों। और तीसरी बनाऊंगा वो भी काफ़ी अच्छी है। फिर से हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन थोड़ा हटके सोच रहा हूँ। यहाँ पे एच सलीम को कैप्टन बना रहा हूँ, ओ अली को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एच सलीम को काफ़ी मतलब करीब करीब 10% से थोड़ा ही ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया और 26% से भी ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। तो इनको ये तो कोई रिस्क नहीं है, लेकिन ओ अली को मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, ये थोड़ा ज़रूर रिस्क है क्योंकि 5% भी लोगों ने इन पर भरोसा नहीं जताया एज अ वाइस कैप्टन, और कैप्टन तो 2% भी नहीं है। तो लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। एक बार फिर से टीम प्रीव्यू करूँगा।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे पास दो कीपर है, आर जमान है और के शफी, दोनों को मैंने इस टीम में ले लिया। बल्लेबाजी की बात करें जे मियाँ है, एच निसार को लूँगा, एम अमर गाहन को फिर से लूँगा। ऑलराउंडर में ओ अली है, एम सैयद है और एच सलीम को मैं इस टीम में लूँगा। तो इस तरह से ये टीम तो काफ़ी बेहतर, ये टीम भी काफ़ी बेहतर बनने वाली है। एम उद्दीन, एम अबू और ए शहजाद, इस तरह से तीन गेंदबाज भी मेरे पास है। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी है। हाँ, थोड़ी रिस्की है, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि थोड़ा रिस्की है, थोड़े हटके प्लेयर मैंने लिए, लेकिन वही प्लेयर काफ़ी अच्छे साबित हो सकते हैं, क्योंकि एच नज़ीर निज़ार को काफ़ी कम लोगों ने लिया है तो वो काफ़ी अच्छे प्लेयर है। ओ अली को काफ़ी कम लोगों ने क्या वाइस कैप्टन बनाया तो वो भी अच्छे प्लेयर है। तो आप ज़रूर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो कुल मिला के इस टीम को मैंने थोड़ा रिस्की बोला है आपको पहले ही, तो ये टीम सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। लेकिन ग्रैंड लीग के लिए 100% यूज़ करना है दोस्तों, काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, या आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो एच सलीम को लूँगा और वाइस कैप्टन ओ अली को लूँगा। दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है। इसे भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने किस तरह से बनाई है। तीसरी टीम में मैं फिर से आर जमान के साथ ही जाऊँगा, बाकी किसी और के साथ नहीं जाऊँगा। ये भी टीम थोड़ी हटके बनने वाली है दोस्तों, आर जमान के साथ तो ही जाने वाला हूँ, बाकी किसी और के तो साथ नहीं जाऊंगा। बैटिंग की बात करें तो जे मिहा को वापस लूँगा, एम अमर गाहन को लूँगा, एफ अली को यहाँ पे मैं लूँगा दोस्तों। ये भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है और एक हाथ टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अगर आप करेंगे तो। जो तीन बल्लेबाज है दोस्तों वो ये कुछ अमर खान है, जे मियाँ है, एफ अली को मैं इस टीम में ले रहा हूँ। जैसे कि आप सबको पता है एफ अली भी मतलब मुझे लगता है ये अच्छा प्लेयर है, आप ज़रूर इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें तो ए अब्दुल्ला खान को लूँगा, एच सलीम को लूँगा, एम यू उमर को भी लूँगा। यहाँ पे यू उमर को एक हाथ टीम में ज़रूर शामिल कीजिएगा, ये भी अच्छे खासे प्लेयर है, आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। और गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर चार गेंदबाज है, ए राजा, एम उद्दीन, एम अबू सैयद और एम हुसैन। तो इस तरह से चार गेंदबाजों को मैं इस टीम में लेना चाहता हूँ, क्योंकि गेंदबाजी भी यहाँ पे अच्छी चल सकती है, तो जिसकी वजह से आपको चार गेंदबाज काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं, आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर करा सकते हैं। इसके अलावा एक चेंज मैं आपको ज़रूर करा के दिखा सकता हूँ, अगर एम उद्दीन को आप ड्रॉप करना चाहे या एम अबू को ड्रॉप करना चाहे तो अभी फ़िलहाल एम अबू को ड्रॉप करते हैं, तो इनकी जगह पर आप ओ अली को भी ले सकते हैं या फिर यहाँ पर एम सैयद को भी ले सकते हैं। तो फिलहाल मैं एम अली को ले लूँगा। और अभी फ़िलहाल फिर से हमारी टीम तो अच्छी खासी बन चुकी है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्टन जे मिहा को बनाना चाहता हूँ और वाइस कैप्टन ए राजा को बनाना चाहता हूँ। दोस्तों हाँ, परसेंटेज इनके काफ़ी कम है, लेकिन ज़रूर मेरा मानना है कि मुझे लगता है ये दोनों काफ़ी बेहतर खेल सकते हैं, अच्छी खासी आपको अर्निंग करा के दे सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। अभी फिलहाल फिर से टीम प्रीव्यू करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं आर जमान को मैं लूँगा as a wicket keeper, 3 batsman M Amar Gaha को ले रहा हूँ, जे मिहा, एफ अली को ले रहा हूँ। अगर बात करें ऑलराउंडर में एच सलीम है, ओ अली है, you Umar Waqas है और ए अब्दुल्ला है। तो यहाँ पे 4 ऑलराउंडर लूँगा मैंने, जैसे कि आपको बताया एक गेंदबाज भी आप बढ़ा सकते हैं अगर 4 ऑलराउंडर नहीं लेने। ए राजा को लूँगा, एम उद्दीन को लूँगा, एम हुसैन को भी लूँगा। तो इस तरह से यहाँ पे मेरे पास 3 गेंदबाज है, 4 ऑलराउंडर है, 3 बल्लेबाज और 1 कीपर। तो काफ़ी बेहतरीन टीम है, ऐसा नहीं कि रिस्की टीम है, लेकिन फिर भी कहूँगा ये टीम भी आप सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। थोड़ी अलग है, थोड़ी हटके है, काफ़ी चेंजेस रहने के चांसेस भी है, लेकिन इस टीम को आप सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत भी सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा हटके कैप्टन मैंने बनाया जे मियाँ को, हाँ इनको थोड़े परसेंटेज अच्छे हैं एज अ कैप्टन, लेकिन ए राजा को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, इनको काफ़ी कम परसेंटेज है एज अ कैप्टन या वाइस कैप्टन, लेकिन ज़रूर बनाएगा दोस्तों। प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, विकेटें इनको भी मिलती रहती है, तो आप ज़रूर इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन, तो ज़रूर आप इनको चूज़ कर सकते हैं। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बनी है। ऑफकोर्स फिर से कहूँगा सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर है। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं, तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। अगर एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अगर ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। यहाँ पे आप चेंजेस मतलब अगर अलग भी करना चाहे, जे मियाँ, ओ अली कैप्टन, सलीम, ए राजा वाइस कैप्टन, इस तरह से भी जोड़ियाँ करना चाहे तो कर सकते हैं। I hope आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। और साथ ही साथ अगर आपने अपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दोस्तों। टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो क्योंकि ज़्यादा चेंजेस होने के काफ़ी चांसेस है, तो यहाँ पे टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे तो मैं आपको बता सकता हूँ कि किसे ड्रॉप किया गया है और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं, या फिर कुछ और अपडेट रहते तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।